हेलो स्टुडेंट्स तुडेश प्रैक्टिकली स्पेसिफिक रेजिस्टंस हालाच आपन मिटर ब्रीज आसा ही मनतों इथे आपलेला रेजिस्टंस काड़ेचा है तुडेश प्रैक्टिकली स्पेसिफिक रेजिस्टंस आपलेला काड़ेचा है अन्नून रेजिस्टंस मग इते मिटर ब्रीज ला वन मिटर कॉंस्टंट मैनेंजिंग वायर आटाच आसतों हे मिटर स्केल मैनेंजिंग वायर ला पैरलली आसतों इते दोन टर्मिनल आटाच आहेत मैनेंजिंग वायर ला आणि हैचाने इते ग्याप क्रियेट होतों तर अपलेला हे connection करावाल आगेल आणि तेवां मिटर स्टोन bridge कंप्लीट होतो हे गयापा हे मिटर स्टोन bridge चा हे जे bridge जा हे ते वेड्स्टोन bridge चा प्रिंसिपल शी बेस राहे इत्थे चार रेजिस्टर लावलेले आसताथ तातले दोन हे पैनल आसताथ इध्वे आपन डाइग्रम मदे पाहू शक्तो की छार रेजिस्टर आहे छे चार रेजिस्टर एक मेकां चा पैनल शे आटच आहे यहातला एक रेजिस्टर जो आसतो तो अन्नोण आसतो ताला फुटला ही साइडला आटच केलेला आसतो तर आपन unknown resistor ला find out करूँ शक्तो हैचा साथे आपने ला circuit diagram दिलेला है circuit diagram नीट पहा तर हैचा साथे आपने ला कुटलया कुटलया material ची requirement मन्जेच आवशकता लागेलते पाहू first battery eliminator, resistance box, connecting wires, one way key, galvanometer, unknown wire और रेजिस्टर आणि जोके आणि हैचा आपन connections बगुयाद battery eliminator चा positive terminal है है terminal ला attach के लेला है है terminal ला attach के लेला है आणि battery चा negative terminal wire ना attach होत one way key चा first terminal ला जोड लेला है आणि सेम दुसरा connecting wire second end ला attach के लेला है one way key चा है है terminal ला जोड लेला है अता connecting wires resistance box दोनी है ला terminal ला connect के लेला है first है है terminal ला आणि second इते दोनी टर्मिनल रेजिस्टन्स बॉक्स ला attach के लेला है मिटर ब्रिच चा left ला अपन resistance box connect करना रहोत आणि ब्रिच चा right अपन ग्याल्वानो मिटर ला attach करना रहोत मग अता ग्याल्वानो मिटर चा positive terminal है wire ला attach करत अपन अटेच करना रहोत है ला है terminal ला आणि negative terminal है जोड के ले अटेच के लेला है I hope तुमाला connections नीट कराला असेल चला मग practical करू या मीटर ब्रिच चा battery eliminator ला पनी ते on के लो battery eliminator ला on के ला नंतर जो जोक्या असतों तो अपलेला wire कडे घ्यून जावाला लागेल मग अपलेला चेक करावाला लागेल की कुटला point ला null deflection मिटर कडे मंजे अपलेला practical मदे null point मिटर लाकी आसा मनता येल मिटर गेज हे balance राहे मिटर ब्रिज हे balance आला चला मग practical करू हे battery, resistance box आणी galvanometer मग resistance box मदले एक की काड़ावा लागेल अत्ता अपनी तो दोन काड़ु याथ दोन मंजे दोनो हम दोनच काड़ावा असना ही तो रिता अपन table लिहून गिवियाथ आरबी मंजे resistance box L लेंथ आनी 100 माइनस लेंथ X मंजे unknown resistance R इंटू L डिवादेड़ बाए 100 माइनस L मग आरबी आपन समझा 5 O हम काड़ू 5 O हम चा मंजे 5 चा की काड़ू तर identify करू यापन practical first चालू करू आपन battery on के लो नंतर resistance box मदे इथे आपन नंबर दिलेला है 1, 2, 2, 5 आणी बाकी चे पन खाली नंबर सर्थ तर जमा आपन resistance box ने 5 चांक काड़ू तेजाल आरबी वैल्यू मग आत्ता आपन जौकी ने ह्या magning wire वर्ति आपलेला point सरकवावा लागेल असा सरकवत अस्ताना गैलोनों मीटर वर्ति आपलेला zero deflection ये ताहे का नाही ते चेक कर आवा लागेल जमा आपन जौकी सरकवत अस्ताना zero deflection कुटा मिलतो तेज़ पॉइंट तेज़ पॉइंट आणी तिते आपलेला क्रत की ये बैलन्स जालेला आहे की नाही अपन पाहु शक्तो की इते आजुन 30 कड़े आहे जोकी आसज continue सरकवावा लागेल जिते आपलेला null point मिलतो तेपलेला थांबावा लागेल इते 67 ला 67 लेंदला आपलेला null point मिलाला इते point 67 सो आपन रीडिंग लिहु याथ L is equal to 67 तसेच आपन 2-3 प्रोसेस करू 2-3 प्रोसेस केलान अंतर तेच आपन calculation करू याथ आथा आपन next number काडू सोरी इता आगोदर 2 काडलेलो उता 2 ओहम काडलेलो उता मन्जे 2 ओहम लापलेला 67 लेंथ मिलालो उता तर आपन बुक मदे लिहु याथ मगा तापन काडू याथ पुन्नेक दा दुसरा रीडिंग साथी 7 काडू यापन 5 सनी दोन 7 मगा आगोदर सारका आपन सेम लिहु याथ आरबी मदे आला 7 ओहम सेम तसस प्रोसेस कंटिनिव करावा लागेल जोकी घ्योन आपन पुन्ना स्केल वर्ती ग्यालवानो मिटर ला खुटे नल पॉइंट मिलतो तिते थांबावा लागेल तुम्हें ते पाहुश रकता कि डिफलेक्शन इता खुब जास तेता है असर जाकी तुम्हें फिर्वत रहा जो परन तुम्हाला नल पॉइंट मिलतना है इत्थे आपलाला सत्यातरला नल पॉइंट मिलाला सत्यातरला मगाता अपन सेम पुन्ना अजुनेक काड़ूया रेजिस्टर दोन अनी साथ जाले तर आपन पाच चा काड़ूया हे आता आपन काड़ू पाच हो हमचा मग जोकी आता आपन फिरूया तो डिफलेक्शन कुटम्हें तो भुगू कुटला पॉइंटला जोकी लास तो फिर्वत रहूया कुटला अपलेला पॉइंट मिलए परेंथ मग इता अपलेला मिलाला 72 पॉइंटला तर मग आपनली होन गिविया पाच हो हमला अपलेला मिलाला 72 लेंथ मग आता अपन हैचा कैलकुलेशन करू 100-L मंजी किती 100-67 is equal to 33 अनी 100-72 28 तसे 77 सा 100-77 we get 23 मग आता सेम अपन अन्नोन रेजिस्टेंस काड़ याथ X is equal to formula काया है R into L by 100-L मग R ची वैलिव 2 हम अस्ताना 67 divided by 33 तर 2 into 67 divided by 33 अपलेला मिलल 2.03 तर 2 into 2.03 is equal to 4.06 हम सेम तसेज बाकी चेपन सेकेंड ला पलेला 12.8 हम मिलतो आनी 3rd ला 23.4 हम मिलतो मग आता पन हे सगया X value चे X mean काड़ याथ मग सरा X mean चे रीडिंग्स लिवियाथ X mean is equal to X1 X1 चे value काया है 4.06 प्लस X2 12.8 प्लस X3 मंजे 23.4 divided by 3 अपला आंसर मिलल 40.26 divided by 3 is equal to 13.4 2 हम 13.42 हम X value अपला ला किती मिला आला 13.42 हम मग हाज आला specific resistance सा practical thank you